YouTube app पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
हिमाचल की खबरों का रुख करेंगे। बुधवार को हिमाचल के सी एम जयराम ठाकुर एक दिन के कांगड़ा दौरे पर हैं और मुख्यमंत्री ने अपने दौरे की शुरुआत में ज्वाली मंदिर गए, वहां पर पूजा अर्चना की। इसके बाद मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर परागपुर देहरा नक्की खड गए, जहां पर उन्होंने एक सड़क का नींव पत्थर भी रखा। तो एक दिन के कांगड़ा के दौरे पर है सी एम जयराम ठाकुर और वहां पर पहुंचे हैं कई विकास परियोजनाओं का और बस सेवा का शुभारंभ करने के लिए। एक दिन के कांगड़ा के दौरे पर है, जहां पर पहले ज्वाला माता के मंदिर में पूजा अर्चना की गई, वहां से शुरुआत की गई दौरे की और एक दिन के कांगड़ा दौरे पर गए हैं सी एम जयराम ठाकुर और मुख्यमंत्री के इस दौरे की शुरुआत मंदिर में माथा टेकने के साथ हुई, पूजा अर्चना वहां पर की गई, जिसके बाद मुख्यमंत्री दर्शन करने के लिए वहां पहुंचे थे, पूजा अर्चना की गई और अब विकास परियोजनाएं जो है उनको अमली जामा पहनाया जाएगा, साथ ही बस सेवा का शुभारंभ किया जा सकता है। राहुल कपूर हमारे संवाददाता फोनलाइन पर जुड़ गए हैं कांगड़ा से। राहुल, जिस तरीके से आज मुख्यमंत्री कांगड़ा के दौरे पर रहेंगे, क्या लगता है जनता में कितना उत्साह देखने को मिल रहा है, जनता को कितनी उम्मीदें हैं सी एम से?
जी, जिस तरह से मुख्यमंत्री का यहाँ पे दौरा जो है वो शुरू हुआ है, वहाँ पे जनता की काफी जो भीड़ जो है उमड़ी हुई है। इसको देख के तो यही लगता है कि आगे भी यही जनता का समर्थन रहेगा जैसे है, और मुख्यमंत्री जो है लाखों की सौगात जो है वो यहाँ पे जनता को देंगे जसवां परागपुर की।
साथ ही राहुल, अगर अभी की बात कर ली जाए, अभी वहां पर क्या चल रहा है, अभी पूरे दिन का आज क्या शेड्यूल रहेगा सी एम जयराम ठाकुर का?
आज पूरा दिन जयराम ठाकुर जी जो है वो जसवां परागपुर विधानसभा क्षेत्र का दौरा करेंगे। यहाँ पे जो हेरिटेज विलेजेस हैं उन्हें जो है इस वक्त नया जो टूरिस्ट पॉइंट ऑफ व्यू से जो है उन्हें एक नया अमली जामा जो है पहनाया जाएगा। उसके बाद पेरिस में सड़कों और नए बसों का जो है वो शिलान्यास करने की जो है वो खबर भी सामने आ रही है।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया राहुल कपूर तमाम जानकारी देने के लिए। तो एक दिन के कांगड़ा के दौरे पर हैं सी एम जयराम ठाकुर और दर्शन करने के लिए पहले मंदिर में पहुंचे, उसके बाद आज पूरे दिन का जो भी उनका शेड्यूल रहेगा वो अभी हमने आपको बताया और एक दिन के दौरे पर हैं। साथ ही आपको ये भी बता दें कि आज जो बस सेवा है उसका शुभारंभ भी किया जाएगा सी एम जयराम ठाकुर के हाथों। तो एक दिन के कांगड़ा के दौरे पर हैं सी एम जयराम ठाकुर और यहां पर सबसे पहले ज्वाला माता का जो मंदिर है वहां पर पहुंचे और शुरुआत की गई दौरे की और वहां पर माथा टेकने के साथ पूजा अर्चना भी वहां पर सी एम जयराम ठाकुर करते हुए नजर आए।
तो वहीं शिमला में बुधवार को दक्षिण पुलिस रेंज की बैठक आयोजित की गई, जिसमें रेंज के आई जी, एस पी, डी एस पी और एस एच ओ ने हिस्सा लिया। बैठक की अध्यक्षता डी जी पी सीताराम ने की। इस दौरान उन्होंने बताया कि हिमाचल के इतिहास में ये इस तरह की पहली बैठक है जिसमें अधिकारियों के साथ थाना प्रभारियों को भी बुलाया गया है। साथ ही आपको बता दें कि डी जी पी ने यहां पर कहा कि जल्द ही अन्य पुलिस रेंजों की बैठक को भी बुलाया जाएगा। बैठक का मकसद लोगों और पुलिस के बीच अच्छे संबंध बनाना है और इसके लिए थाना स्तर पर कार्यप्रणाली में सुधार लाना होगा।
है, जो दुकानें हैं, इनका जो सर्च करते हैं। इस कॉन्फ्रेंस में डी वाई एस पी भी और एस पी भी शामिल हैं, the concerned D S Ps and concerned S Ps। और ये पहला कॉन्फ्रेंस है जो शिमला में होगी। इसके बाद दूसरा कॉन्फ्रेंस होगी, ये मंडी में होगी, मंडी रेंज। और मंडी रेंज में लाहौल स्पीति, कुल्लू, मंडी, बिलासपुर और हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट आते हैं। और उसके बाद ये कॉन्फ्रेंस होगी धर्मशाला में, नॉर्दर्न रेंज का, जिसमें ऊना, धर्मशाला और चंबा डिस्ट्रिक्ट, कांगड़ा और चंबा डिस्ट्रिक्ट शामिल है। तो ये तीन कॉन्फ्रेंसेस होगी और सब ये सबसे पहला पहला कॉन्फ्रेंस शिमला में आज किया जा रहा है, आयोजित किया जा रहा है।
तो इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए उमेश शर्मा हमारे संवाददाता फोन लाइन पर जुड़ गए हैं शिमला से। उमेश, जिस तरीके से थाना स्तर पर कार्यप्रणाली में सुधार पर जोर दिया जा रहा है, ज्यादा जानकारी क्या है? जी उमेश, उमेश आप हमारी आवाज सुन पा रहे हैं? तो लगता है संपर्क यहां पर टूट गया है, दोबारा जुड़ने की कोशिश करेंगे। आपको बता दें दक्षिण पुलिस रेंज की ये बैठक आयोजित की गई, डी जी पी सीताराम ने बैठक की अध्यक्षता की और साथ ही आपको बता दें कि पहली बार इस तरीके की बैठक की गई है जिसमें थाना स्तर पर कार्यप्रणाली में सुधार लाने की कोशिश की जाएगी। दक्षिण पुलिस रेंज की ये बैठक थी, शिमला में आयोजित की गई। साथ ही आपको बता दें डी जी पी सीताराम यहां पर पहुंचे थे और उनकी ओर से बैठक की अध्यक्षता भी की गई। तो थाना स्तर पर कार्यप्रणाली में सुधार लाने पर जोर दिया जाएगा और तमाम चर्चा इस बैठक में की गई और डी जी पी सीताराम यहां पर मौजूद रहे जिन्होंने इस बैठक की अध्यक्षता की। तो कहीं ना कहीं थाना स्तर पर कार्यप्रणाली और ज्यादा बेहतर अब हो जाएगी क्योंकि इस तरह की बैठकों का आयोजन किया जा रहा है। एक अच्छी पहल सरकार की ओर से की गई है।